Friends, welcome to Prakash Tarot Card Reader. Thanks for taking your time out and watching the video. If you like the video, please do subscribe. Thank you.
Hello friends, Prakash tarot card reader का बहुत बहुत नमस्कार। ये जो आप रीडिंग देख रहे हैं ये है George soros के लिए। आ, इनका नाम काफ़ी सुना है काफ़ी समय से, लेकिन पिछ-, आ, कुछ महीनों पहले मैंने एक वीडियो देखा स्ट्रिंग्स रिवील्ड यूट्यूब चैनल का। इसमें जो व्यक्ति थे अन्ना, उन्होंने आ, कुछ चीज़ें बताई जिसमें कि उन्होंने बताया कि जो India में कई सारे मीडिया हाउसेस हैं उनको George soros की कंपनी है या फाउंडेशन है उससे फंडिंग मिल रही है एंटी India बातें करने की। तो आ, ऐसा उन्होंने कहा और तब से कई बार ये बातें सामने आई। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि सोरोस जो है वो India को destabilize करना चाहता है, India को आगे नहीं बढ़ने देना चाहता। तो मेरे दिमाग में यही एक सवाल आया कि उनको क्या पड़ी है, वो एक बिलियनियर है, बिजनेसमैन है और वो यूएस वाला है, उसको क्या फ़ायदा है यहाँ पे destabilize करने में। उसके लिए है ये रीडिंग। तो सबसे पहले उसका प्रेजेंट कैसा है George soros का, तो ये कार्ड आया। तो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत तबीयत वगैरह ख़राब दिखती है और जो भी है सिचुएशन इस समय उसके फेवरेबल नहीं है और आने वाला समय भी बहुत अच्छा नहीं दिखता। साल 2021 बहुत अच्छा नहीं है George soros के लिए। फिर ये आदमी कैसा है, तो टेम्परेंस कार्ड आया है। ये जो व्यक्ति है George soros, ये अपना काम पटाने में माहिर आदमी है। अगर इसको कहीं इसके सामने रास्ता बंद हो जाता है तो ये जानता है कि कहाँ कॉम्प्रोमाइज़ करना और कैसे अपने लिए नया रास्ता बनाना। सो ऑल इन ऑल ये शातिर व्यक्ति है, शातिर। फिर मेरा सवाल था कि जो प्रेजेंट इंडियन गवर्नमेंट है इसके बारे में इसकी क्या सोच है। टावर कार्ड, यानी बहुत अच्छी सोच नहीं है। ये तब हो सकता है, ऐसा कार्ड आया इसका मतलब कहीं ना कहीं उसकी जो प्लानिंग थी वो ध्वस्त हो गई है प्रेजेंट इंडियन गवर्नमेंट की वजह से, और उसको वे फॉरवर्ड नज़र नहीं आ रहा है, कंफ्यूजन है कि अब क्या करूं, कैसे करूं।
तो फिर मैंने पूछा कि उसका क्या कनेक्शन है, वो इंडियन गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज क्यों करना चाहेगा, क्यों करना चाहता है। तो दो चीज़ें आई, ये कार्ड और ये कार्ड, और सॉरी ये एक और कार्ड, ऐसे ये तीन कार्ड आए। तो एक तो पैसा, एक तो पैसा या चीप मैन पावर, दूसरा आर्म्स। ये कार्ड मुझे कहीं ना कहीं आर्म्स लॉबी की तरफ इशारा देता है, आर्म्स। अब आ-, इस समय की जो जियोपॉलिटिक्स है वो तीन चीज़ों के इर्द गिर्द ही घूमती है, ऑयल, आर्म्स एंड फार्मा। ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं प्रेजेंट जियोपॉलिटिक्स की। तो इनका कनेक्शन कहीं ना कहीं आर्म्स से होना चाहिए। और चूँकि अब मोदी गवर्नमेंट आ गई है तो शायद, अ, डायरेक्ट, अ, यानी बिचौलियों के थ्रू आर्म्स नहीं बेच पा रहे होंगे, या इंडियन गवर्नमेंट को आर्म्स बेचने में इनको कठिनाई हो रही होगी, या कहीं ना कहीं कुछ आर्म्स लॉबी, लॉबी का ही कनेक्शन दिखता है। तो क्या ये डिस्टेबलाइज करने में या मोदी सरकार को हटाने में कामयाब होंगे अगले दो सालों में? नहीं। बट ये देखिए किंग ऑफ सोर्ड्स कार्ड है, साल 2024 में मोदी सरकार को हटाने की पूरी पूरी कोशिश होने वाली है, पूरी पूरा जोर लगने वाला है कि मोदी फिर वापस ना आए। साफ साफ इंडिकेशन किंग ऑफ सोर्ड्स। फिर उनका नेक्स्ट स्टेप क्या होगा इस तरफ, तो ये दो कार्ड आए हैं। तो एक तो पैसा और दूसरा कहीं ना कहीं धर्म से रिलेटेड है। तो आगे चल के हमें और भी बहुत कुछ चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं। धर्म धर्म से रिलेटेड काफ़ी चीज़ें उबाल लेंगी, काफ़ी टॉपिक्स गर्म रहेगा। ये धर्म नाम का जो टॉपिक है, हिंदू मुस्लिम वगैरह इस तरह का जो चीज़ें हैं, ये काफ़ी होने की संभावना है। जो ये, और हम ऑलरेडी जानते हैं कि जो लेफ्टिस्ट मीडिया है ये इन बातों को ज़्यादा ही तूल देती है। आ, कहीं सड़क नहीं बनी होगी या कहीं पानी नहीं आ रहा होगा, कहीं बिजली नहीं होगी तो उस बात को हाईलाइट नहीं करेंगे, लेकिन कहीं किसी जगह कोई हिंदू मुस्लिम दो व्यक्ति हैं, उनका आपस में झगड़ा हो जाए तो उस बात को बहुत बड़ा तूल दे देंगी, राइट्स बता देंगी, पता नहीं क्या क्या करेंगी। इस तरह की ये लेफ्टिस्ट मीडिया है। तो ऐसा कुछ होने की संभावना ज़्यादा है। ओके, George soros जिनका डेट ऑफ बर्थ है 12 अगस्त 1930, क्या ये इनके इनकी जो इच्छा है हिंदुस्तान में सत्ता परिवर्तन करने की 2024 में, क्या वो पूरी कर पाएंगे? हाई प्रिस्टेस कार्ड। सो अब ये हाई प्रिस्टेस है फिर से, लेडी विद द क्रॉस, और बहुत कुछ छुपा हुआ है। सो यकीनन यहाँ पे सत्ता परिवर्तन करने के लिए, होने के लिए यहाँ पे ऑलरेडी काफ़ी सारे लोग इनके बैठे हुए हैं। अब ये high priestess card clear indication है, अब मैं ज़्यादा कुछ इसमें बोलना नहीं चाहूँगा, but yes people are there, we can see them. जिस तरह के कई सारे मीडिया पब्लिकेशंस हैं जो हिंदुस्तान का नाम ख़राब करते रहते हैं, वो भी हम देखते ही हैं। So things are moving in that direction, but ये कार्ड कहीं पे भी ये सजेस्ट नहीं करता कि ये सक्सेसफुल होंगे, क्योंकि कुछ न कुछ ऐसी अड़चनें आ सकती हैं जो इस समय नज़र नहीं आ रही है। कुछ न कुछ और छुपी हुई चीज़ें हैं, जो कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो इस समय इनके सामने नहीं है, लेकिन वो आगे चल के ज़रूर काम करेंगे। तो क्या 2024 में एनडीए की सरकार रहेगी? ये देखिए, अब ये कार्ड आया है। अब ये सेलिब्रेशन का, शादी का, शादी यानी न्यू एसोसिएशन, तो कहीं ना कहीं ये दिखता है कि हो सकता है कि कुछ एनडीए अलायंस बदल जाए, लेकिन एनडीए एनडीए रहेगा और 2024 में भी रहेगा।
सो दैट्स इट. आपको ये रीडिंग कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अपने कमेंट्स, आइडियाज़, सजेशंस, फीडबैक्स ज़रूर देते रहिएगा। अगर आप नए हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.